अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों हमने इससे पहले सबक नंबर दो बक्र का घर पढ़ा था बक्र नूम घर आज हम उसी के मुतालिक कुछ जुम्ले सीखेंगे तो आए शुरू करते है तो इसके अंदर पहला जुम्ला है हल अल मस्जिदो करीबुन मिनल बैद सु घर मस्जिदनी पासे चे या फिर यह जुम्ला इस तरह से भी हो सकता है के सु मस्जिद घर नी पासे चे तो इसमें लिखा नाम मूँ नाम मूँ के माइने हाँ हाँ मस्जिदो करीबुन मिनल बैद हाँ मस्जिद घर मस्जिदनी पासे चे अब इसके सामने दूसरा जुम्ला है हल अन्ता मुदर्रिस हल इटले सु अन्ता इटले तमे मुदर्रिस इटले सिक्षक सु तमे सिक्षक छो तो नीचे उसमें लिखा के ला अना तबीबुन अब दूसरा जुम्ला देखेगे और दूसरे जुम्ले के अंदर उसने लिखा हल अंता तबीबुन तो यह हो गया कि ना हूँ डॉक्टर छोऊ और इसके बाद दूसरे जुम्ले में वापिस हल अंता जाबितून सु तमे ओफिसर छो तो उसमें लिखा के ना अना मुदर्रिस ना हुँं शिक्षप छुँँ अब यहाँ पे हल अल बैतु करीद मिनल इयादती हल अल बैतु करीद मिनल इयादती सु घर इयादती एटले दवाखाना होस्पीटल सु घर दवाखानानी पासे छे तो नाम्मू अल बैतु करीद मिनल इयादती हा घर दवाखानानी पासे छे हाँ घर दवा खाना नी पासे छे अब इसके सामने का जिम्ला है हल अन्ता रजलूल मुरूर हल अन्ता रजलूल मुरूर रजलूल केचे मानस को मुरूर केचे ट्राफिक पोलिस तो तमें ट्राफिक पोलिस यानी ट्राफिक ना मानस छो तो उसने लिखा के ला अना मुदर्लिस के ना हूँ सिख्षप छो अब सुगर मा मेमानों माटे ओड़ो छे तो नाम मुझे जवाब लिखा के हाँ घर मा मेमानों माटे ओड़ो छे अब इसके बाद हल बैतू करीब मिनस सूप सूगर बजाननी पासे छे तो ला में जवाब लिखा के ला अलबैतू बही अनिशुक ना घर बजार्थी दूर छे तो अपनोंने जब पाट पड़ा था पहला पाट पड़ा था उसके अंदर भी आया था दूसरा पाट पड़ा उसके अंदर भी आया था के घर बजार्थी दूर छे आने मस्जिदनी पासे छे अब इसके बाद आगे जुम्ला है के हल फी अल बैतू हुजरती अन्नूम सु घरमा सुवा माटे बैडरूम छे सुवा नू ओल्डो छे तो हां घरमा सुवा माटे ओल्डो छे इसके बाद हल अन्ता बकरून सु तमे बकर छो तो उसने लखा के ना हुँ सही छूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ छे हल अन्ता तालिबुन सूं तमे विद्यारती छो तो आगे ला अना हारिसुम ना हूं चोकिदार छूं तो ये बच्चो ये जो आज का लेशन है इसको आपको अपनी अर्बी की नौट में अच्छे साफ अक्सर में लिख कर लाना है और मेंद जरूरी है मेंद के बीना कोई काम नहीं होता बस खुदा हाफिज